गुरुकुल की इस व्याख्यान माला में आप लोगों का स्वागत है। मैं Dr. Pankaj Kr. Mishr संस्कृत भाषा विज्ञान की इस कड़ी में भारोपीय भाषा के क्रम में वैदिक संस्कृत और अवेस्ता की तुलना करते हुए अब एक नए विषय के साथ उपस्थित हूं। आज का हमारा जो यह विषय है वह विषय है ईरानी भाषा। चूंकि हम लोगों ने अवेस्ता को जाना और अवेस्ता का डायरेक्ट संबंध जो है उसे ईरान प्रदेश से है और वहां के प्रदेश की भाषा ने बहुत अधिक वैदिक संस्कृत अथच बाद की संस्कृत को प्रभावित किया है, इसलिए उनकी भाषा के उन तथ्यों को जानना आवश्यक है। साथ ही यह इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि जितने भी विश्वविद्यालय हैं जहां पर भाषा विज्ञान का अध्यापन किया जाता है और अध्ययन किया जाता है, वहां पर यह प्रश्न कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में, चाहे सांकेतिक हो या चाहे आंशिक हो या चाहे पूर्ण हो, अवश्य पूछा जाता है और अध्यापन में शामिल किया जाता है। तो वह लेकर के उपस्थित हूं। हम लोग ईरानी भाषा को देखें। सबसे पहले तो इसकी भूमिका हम इस रूप में जानें कि मित्रों, जो एक मूल भारोपीय भाषा है वही क्रमशः विखंडित होते हुए, माइग्रेशन के माध्यम से एक दूसरे जगह शिफ्ट होते हुए अपनी अपनी प्रकृति, अपने अपने प्रदेश, अपनी अपनी जलवायु के अनुसार उस भाषा ने नूतन स्वरूप ग्रहण किया। और जैसे ही भाषा ने अपना नूतन स्वरूप ग्रहण किया, चाहे वो प्रादेशिक नाम से जाना गया या लोगों के द्वारा दिए जाने वाले नाम से जाना गया। जैसे संस्कृत नाम यदि लें तो यह प्रादेशिक नाम नहीं है, यह सार्वभौमिक नाम है, उनकी प्रकृति के ऊपर आधारित नाम है। लेकिन जैसे ही हम भोजपुरी कह देते हैं, जैसे ही हम हिंदी कहते हैं, जैसे ही हम मराठी कहते हैं या जैसे ही गुजराती कहते हैं, तो यह प्रदेश विशेष को बताने वाला यह हो जाता है। इंग्लिश कहते हैं, ये सारी जो भाषाएं, फ्रेंच कहते हैं, ये सारी की सारी भाषा उस प्रदेश में बोली जाने वाली भाषा के आधार पर नामकरण किया गया। उसी प्रकार ईरानी भाषा है। हम इस ईरानी भाषा को अत्यंत आदि से, मूल से जानने की कोशिश करेंगे। ऐसा माना जाता है कि जितना प्राचीन वैदिक संस्कृत है उतना ही प्राचीन ईरानी भाषा है, और तदनुसार ईरानी भाषा को हम एक निश्चित प्रकार में बांधते हैं और इस ईरानी भाषा को एक निश्चित कैटेगरी करके जानने की कोशिश करते हैं। तदनुसार ईरानी भाषा के तीन रूप देखे जाते हैं: प्राचीन ईरानी, मध्यकालीन ईरानी और आधुनिक ईरानी भाषा। दूसरे शब्दों में इस भाषा ने अपनी प्रकृति परिवर्तित की। मित्रों, हम संस्कृत को दो रूप में बांटते हैं, वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत। क्यों? क्योंकि दोनों की प्रकृति में, दोनों के शब्द में, दोनों की ध्वनि में एक अचानक हम एक निश्चित समय के बाद परिवर्तन देखते हैं। इसीलिए जब भी कभी संस्कृत की बात की जाती है तो दो प्रकार से संस्कृत का विश्लेषण होता है। एक विश्लेषण पाणिनि से पूर्व, एक विश्लेषण पाणिनि के बाद। पाणिनि से पूर्व के विश्लेषण को हम वैदिक संस्कृत नाम से जानते हैं और पाणिनि के बाद के संस्कृत को हम लोग लौकिक संस्कृत से जानते हैं। इसी प्रकार ईरानी भाषा को देखेंगे तो जो उस समय बोली जाती होगी उस भाषा ने अपनी प्रकृति बदली। मध्यकाल आते आते एक नूतन प्रकृति बनी उनकी, और मध्यकाल से आज तक आते आते जब कई सारे शब्द, कई नई ध्वनियां, कई नए साहित्य लिखे जाने लगे, कई नूतन प्रयोग हुए, तो आज वो आधुनिक ईरानी के रूप में व्यवस्थित है। अब हम एक एक को यहां समझने की कोशिश करते हैं कि जैसे प्राचीन ईरानी से क्या तात्पर्य है। मित्रों, प्राचीन ईरानी में प्रचुर साहित्य थे। संकेत मिलता है कि कई साहित्य ग्रंथ लिखे गए, लेकिन दो प्रमुख आक्रमण माना जाता है। एक आक्रमण तो 326 या 323 जो अलेक्जेंडर का आक्रमण माना जाता है, सिकंदर का आक्रमण, और दूसरा आक्रमण जो कि 7वीं शताब्दी के आसपास में जो अरब का आक्रमण हुआ। इन दोनों आक्रमण से वहां के साहित्य जो है उनकी अब क्या या तो जला दी गई या विनष्ट कर दी गई, वो साहित्य उपलब्ध नहीं है। लेकिन जैसा कि हमने कहा कि हमें प्रचुर संकेत प्राप्त होते हैं कि प्रचुर साहित्य होंगे। इसको इसी प्रकार समझा जाना चाहिए कि जिस प्रकार हमारे कई साहित्य विनष्ट कर दिए गए, आप लोगों ने सुना होगा कश्मीर में अकूत भंडार था मैन्युस्क्रिप्ट का, हमारे ढेर सारे दुर्लभ ग्रंथ थे, लेकिन उनको हाल फिलहाल के वर्षों में जला दिया गया, विनष्ट कर दिया गया। इसी प्रकार हम नालंदा के संदर्भ में, विक्रमशिला के संदर्भ में भी जानते हैं कि जब वहां पर आक्रमण हुआ, वहां की लाइब्रेरी में आग लगा दी गई और जिसके कारण हमारे जितने साहित्य थे उस समय के विनष्ट हो गए। तो आक्रांताओं ने और यदा कदा प्राकृतिक प्रकोप ने उन साहित्यों को अपने प्रभाव में ले लिया, जिसके कारण ये साहित्य उपलब्ध नहीं होते। इस प्राचीनी इस प्राचीन ईरानी के दो रूप पाए जाते हैं। एक पूर्व ईरान का हिस्सा है, एक पश्चिम ईरान का हिस्सा है। अर्थात ईरान के पूर्वी भाग में बोले जाने वाली जो ईरानी होगी वह एक प्रकार की ईरानी होगी और पश्चिमी भाग में जो बोली जाने वाली ईरानी होगी वो एक दूसरे प्रकार की होगी। और इसके अंतर में बहुत अधिक विमर्श नहीं हम करेंगे कि यह कैसे हो गया कि पूर्व की अलग ईरानी होगी, पश्चिम की अलग ईरानी होगी। नहीं मित्रों, हम आज रहते हुए एक हिंदी भाषा बोलते हैं, उस हिंदी भाषा की भी कई सारी प्रकृति है।
हम वर्टिकुलर भी देखते हैं, हॉरिजॉन्टल भी देखते हैं। वर्टिकल अगर हम आदिकाल से देखते चले आए और जब से हिंदी का उदय है, और हॉरिजॉन्टल जो आज हमें दिख रहा है, हर प्रदेश की अपनी अलग हिंदी है। उत्तर प्रदेश की अलग हिंदी है, बिहार में लोग अलग प्रकार से हिंदी बोलते हैं, राजस्थान में अलग प्रकार से बोलते हैं हिंदी, इसी तरह मध्य प्रदेश के लोग भिन्न प्रकार से हिंदी बोलते हैं, पंजाब और हरियाणा के लोग विविध प्रकार से हिंदी बोलते हैं। तो इसी प्रकार से वो जो विविधता आती है, क्यों? क्योंकि ऐसी हिंदी में क्षेत्रीय भाषा के शब्द की अधिकांश उपस्थिति होती है और कभी-कभी उस भाषा की जो क्रियापद होती है वो क्रियापद और उच्चारण भी उसमें जुड़ जाते हैं और वो हिंदी अपना रूप बदल लेती है। यहां पर भी हम प्राचीन ईरानी के भी इसीलिए ये रूप देखते हैं कि एक कंसंट्रेशन होगा जो ईस्टर्न साइड में होगा, एक कंसंट्रेशन होगा जो वेस्टर्न साइड में होगा। अब देखते हैं कि पूर्वी ईरानी की क्या विशेषता है। पूर्वी ईरानी का जो मूल ग्रंथ है, जो मूल साहित्य है, प्रधान साहित्य है और प्राप्त साहित्य है, वो है अवेस्ता ग्रंथ। यह अवेस्ता पारसियों का धर्म ग्रंथ है। ये हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं, इनको जिंदावेस्ता नाम से जाना जाता है। और इसके कर्ता, इनके जो रचयिता थे वो महात्मा जरथुष्ट्र कहें, आचार्य जरथुष्ट्र कहें, तो ये हैं। और ये अवेस्ता ग्रंथ की भाषा भी अवेस्ता मानी जाती है। जैसे हम लोग वेद की भाषा वैदिक संस्कृत कहते हैं, उसी प्रकार हम अवेस्ता नामक उस धर्म ग्रंथ की भाषा अवेस्तन को मानते हैं। इस अवेस्ता के कई नाम हमें प्राप्त होते हैं। कोई अवेस्ता कहते हैं, कोई अवेस्तन कहते हैं। एक और विशिष्ट नाम इसके लिए प्रयोग में आता है कि प्राचीन काल में बैक्ट्रियन ने वहां पर अपना राज्य स्थापित किया था और उस राज्य के अधीन हो था यह प्रदेश, इसलिए वहां की इस भाषा को प्राचीन बैक्ट्रियन नाम भी दिया गया। तो इस प्रकार से ये तीन चार नाम उनके लिए अभिव्यक्त होते हैं। मैं अभी आपसे स्पष्ट कह सकता हूं, अगर जैसे एमसीक्यू जो जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं एग्जाम में, चाहे आप जेआरएफ की परीक्षा दे रहे होते हो या कोई अन्य क्षेत्रीय परीक्षा दे रहे होते हो, आपको पूछ लिया जाए कि प्राचीन बैक्ट्रियन भाषा थी क संस्कृत, ख अवेस्ता, ग हित्ती, घ तोखारी। कंफ्यूजन है, लेकिन आज से आप लोग इसका उत्तर लिखेंगे ख अवेस्ता। अभी जैसे कि मैंने शुरू में सूचना दी कि इसे जिंदावेस्ता भी कहते हैं। अब जिंदावेस्ता क्या है, तो इसमें दो शब्द है, जिंद और अवेस्ता। मित्रों देखिए, यहां पर जो अभी हमने पहले कुछ पहले सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी पढ़ी थी, उसका एक उदाहरण है यहाँ पर जो संधि के नियम की दृष्टि से देखेंगे कि यह मूल दो शब्द है, जिंद और अवेस्ता, अर्थात संधि की प्रकृति, यानी यहाँ पर भी संधि देखी जाती है, जो संधि समास आदि जिसे हम कहते हैं वो संधि देखी जाती है, जिंद प्लस अवेस्ता, और अ और अ मिलकर के आ हो रहा है, यानी दीर्घ संधि की ओर संकेत इससे हम ले सकते हैं। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अवेस्ता और किस प्रकार वैदिक संस्कृत में ये समानता है, जिस समानता की चर्चा हमने शायद नहीं की थी। एनीवे, आगे चलते हैं। जिंद का अर्थ है टीका, कमेंट्री, जैसे हम कहते हैं कि भाई अमुक ग्रंथ पे कालिदास के कुमार संभवम की टीका मल्लीनाथ ने लिखी, तो वही टीका है, कमेंट्री है, उनके भाषा, उनके शब्दों का विश्लेषण है। और अवेस्ता का मतलब होता है शास्त्र। तो क्या जिंदावेस्ता का क्या नाम हो गया, जिंदावेस्ता का क्या अर्थ हो गया? इस शास्त्र की टीका, ठीक है ना, जिंदावेस्ता। अब ये जो टीका है ये सबसे पहले पहलवी भाषा में की गई। मैं एक बार फिर से आप लोगों को पहलवी भाषा की ओर संकेत ले जाता हूँ। आप लोगों ने नाम सुना है, हमने उल्लेख किया है कि पंचतंत्र का जो प्रथम अनुवाद था वो पहलवी भाषा में किया गया था। कलिलग दिमनक, कलिलग डिमनक ऐसे नाम मिलते हैं और वो पंचतंत्र का है। तो अवेस्ता की जो प्राप्त पहली टीका है वो पहलवी भाषा में थी, जिसको कि अभी आएगा ये, मतलब पहलवी भाषा की भी चर्चा आगे आएगी, क्योंकि पहलवी जो है ये शायद पूर्वी ईरानी <clears throat> में है, बाद में कैसे परिवर्तित होती है उसकी चर्चा करेंगे। अब है कि देखिए, इतिहासकार की एक अपनी दृष्टि होती है। एक होते हैं जो वैश्विक एक यूनिवर्सल हिस्टोरियन होते हैं, जो हर विषय हर वस्तु के काल निर्धारण पर अपनी टिप्पणी करते हैं। और एक कुछ होते हैं जो क्षेत्रीय हिस्टोरियन होते हैं, जो अपने क्षेत्र विशेष को महत्व देखते हुए अपनी हिस्ट्री को बहुत पीछे ले जाते हैं। एनीवे, हमें हिस्टोरियंस के इस, इन दोनों व्यूज में ना पढ़ करके एक कॉमन व्यू है कि जो पूर्वी ईरानी का काल माना जाता है 3000 BC to 300 BC। Accordingly अगर आप देखें तो मोर और लेस ऊपरी सीमा भले ही थोड़ा बैक हम ऋग्वेद का ले जाएँ, लेकिन निम्न सीमा आते आते जो वैदिक संस्कृत जो है वो भी 300 बीसी तक आते आते वैदिक संस्कृत विलुप्त हो जाती है और पूरी तरह से लौकिक संस्कृत अपने को स्थापित कर लेती है। तो इसीलिए मैं बार बार ये कहता आ रहा हूँ कि दोनों में हो सकता है 100-200 के कालक्रम का भेद हो, लेकिन एक दूसरे को ये कॉम्प्लीमेंट करते रहे हैं क्योंकि दूसरे के कंटेम्परी रहे हैं। अस्तु, टाइमिंग की दृष्टि से अगर इस पूर्वी ईरानी भाषा का विमर्श किया जाए तो यह समय 3000 BC to 300 BC fix होता है एज पर हिस्टोरियंस। लेकिन ये ऑलवेज क्या है, परहैप्स, संभवतः, फिक्स्ड नहीं है।
इसके बाद इस पूर्वी ईरानी के आगे की विकास की कोई सूचना हमें प्राप्त नहीं होती। दूसरे शब्दों में, इस अवेस्ता भाषा के अतिरिक्त क्या कोई भाषा थी या नहीं थी, इसकी हमें कोई सूचना नहीं प्राप्त होती। हाँ, कभी कभी कुछ संकेत जरूर प्राप्त होते हैं। जो भाषा अब विलुप्त हो चुकी है उन भाषाओं का संकेत संकेत प्राप्त होता है, जिसमें कि आप पाएंगे हेराती या हिराती या जैबुली या सागदियान, ऐसे कुछ भाषाओं की ओर संकेत है जो क्षेत्रीय भाषा रही होगी, लेकिन प्राप्त नहीं है। इनका ना तो कोई साहित्य है, ना कोई शब्द है, ना अभिलेख है, ना स्वर है, ना ध्वनि है। तो इस प्रकार ये पूर्वी ईरानी को समझने के अनंतर अब हम इसी में पश्चिमी ईरानी को जानने की कोशिश करते हैं और पहली बार इस पश्चिमी ईरानी के साथ हम संबंध बनाते हैं प्राचीन फारसी। यह जो पश्चिमी ईरानी है यह केवल और केवल पश्चिमी भाग में, यानी ईरान के पश्चिमी भाग में बोली जाती थी, पश्चिमी भाग की भाषा मात्र थी। प्राचीन फारसी अवेस्ता से यह कुछ ही बाद की भाषा है। जैसे कि हमने भूमिका में कही थी कि अपनी यह भाषा इस प्रदेश तक आते आते अपनी प्रकृति में बदल परिवर्तन कर लेती है, अपने स्वभाव को बदल लेती है। तो ये हम यूं कहते हैं कि ये अवेस्ता से कुछ ही बाद की भाषा है। लेकिन इस भाषा का जो लिखित रूप है वो भाषा आज हमारे सामने उपलब्ध नहीं है। लिखित रूप में केवल, अगर आप लोग नाम जानते होंगे, डेरियस, कहीं कहीं दारियस, कुछ ऐसे नाम आते हैं, लेकिन डेरियस फर्स्ट, डेरियस प्रथम, जो कि 521 बीसी से 485 बीसी तक जिस जिनका काल माना जाता है, ऑल टुगेदर ये 36 इयर्स तक इन्होंने शासन, शासन किया है। तो इनके अभिलेख इनका मिला है, जिस अभिलेख मात्र से इस <coughs> पश्चिमी ईरानी भाषा को समझा जाता है। ये जो अभिलेख है, ये अभिलेख कीलाक्षर लिपि में प्राप्त होती है। मित्रों, जब मैं लिपि पढ़ाऊंगा तो उस लिपि के संदर्भ में कीलाक्षर की भी व्याख्या आपके सामने प्रस्तुत करूंगा चित्र के साथ। तो यह कीलाक्षर लिपि में प्राप्त होती है। अब ये जो अभिलेख है, इस अभिलेख से लगभग 400 शब्द संकलित किए गए। अब एक और चीज देख लेते हैं, अब ये एक और विषय देख लेते हैं, इसको समझ लेते हैं वो क्या है। मित्रों, यदि सिंधु घाटी सभ्यता, जिनकी चर्चा हमारे लिए आवश्यक होती है भारतीय इतिहास को समझने के लिए, उनमें जो लगभग 27-28 क्वाइंस मिले हैं, उन क्वाइंस के ऊपर भी लिपियां हैं, कुछ बातें लिखी हुई है, लेकिन आज तक उन लिखी हुई बातों को संकलित करके उनकी ध्वनियों या उनके निहितार्थ को समझ पाने में हम लोग अक्षम रहे हैं।
अलग अलग सिद्धांत आए। हर विद्वानों ने क्लेम किया कि मैंने इसका वाचन कर लिया, मैंने इसका वाचन कर लिया, लेकिन that is not that you know successful. लोगों ने उसे स्वीकार, इतिहासकारों ने इसे स्वीकार नहीं किया है। अस्तु, तो ये जो लगभग 400 शब्द है उन्होंने उस डेरियस फर्स्ट के अभिलेख से, इंस्क्रिप्शन से वहां संकलित होते, all together 400 words, and 400 words you know is enough to study. अगर आप उसको डेवलप करना चाहें, उनको समझ करके उनका विस्तार करना चाहें तो 400 शब्द पर्याप्त होते हैं। और उन 400 शब्दों के आधार पर इनकी विशेषता निर्धारित की गई, इस पश्चिमी ईरानी भाषा की विशेषता निर्धारित की गई। और वो ये है कि इनमें, इनमें यानी पश्चिमी ईरानी में और अवेस्ता में काफी समानता है। क्यों नहीं होगी समानता? एक ही प्रदेश है, एक ही ज्योग्राफी है, उस ज्योग्राफी को हम दो पार्ट में बांट रहे हैं, कुछ इधर के लोग हैं, कुछ इधर के लोग हैं, बोल रहे हैं, तो नेचुरली शब्दों का आदान प्रदान होगा। तो इसलिए अवेस्ता में काफी समानता है। लेकिन इसकी जो वर्णमाला थी वो काफी डिफिकल्ट थी, काफी कठिन वर्णमाला थी। इसकी अपेक्षा अवेस्ता की जो वर्णमाला है वो सरल है। इसी प्रकार वर्णमाला की दृष्टि से ये जो पश्चिमी ईरानी है, जिसे यदाकदा प्राचीन फारसी भी कह दिया जाता है, ये प्राचीन फारसी या पश्चिमी ईरानी भाषा जो है वो संस्कृत के अत्यंत निकट मानी जाती है। दूसरे शब्दों में आप यूं भी देखिए, हमने अवेस्ता को भी संस्कृत के निकट माना, हम इस प्राचीन फारसी को भी संस्कृत के निकट माना। इसीलिए भूमिका में हमने ये बात रखने की कोशिश की थी कि जब दो भाषा एक काल को शेयर कर रहे हो, यानी दो समकालीन भाषा आपस में किसी न किसी रूप में अपने, अपनी प्रकृति में समानता प्रकट करती है, लेकिन यह भी ध्यान रखना होगा कि उसकी ज्योग्राफी में बहुत दूर का डिस्टेंस ना हो, बहुत दूर का डिफरेंस ना हो। अर्थात हम ये कहते हैं कि ये जो हमारी वैदिक संस्कृत थी और जो ईरान है, यानी उस प्रदेश तक इस संस्कृत का बोलबाला था और हम लोग आपस में शेयर करते थे, इसीलिए दोनों में समानता है। लेकिन जैसे जैसे कोई भाषा सिमटती जाएगी, अन्य भाषा से संपर्क टूटता जाएगा और हमें उनके शब्द जो है वो दूरियां बदलने लगती है। जैसे आज जो ईरान में बोली जाएगी भाषा और आज जो भारत में बोली जाने वाली भाषा है, हमारे अपने ज्ञान के अनुसार हम उस भाषा को भले ही समझ लें, लेकिन भाषा की प्रकृति ऐसी नहीं है कि यहां के शब्द वहां इतनी लंबी ट्रेवल करे, क्योंकि बीच में अन्य ढेर सारी भाषाएं आ जाती है, ऑब्स्ट्रक्शन बन करके, व्यवधान बन करके।
मित्रों, इसके बाद और देखते हैं इस पश्चिमी ईरानी या प्राचीन फारसी में क्या है कि वर्णमाला की दृष्टि से प्राचीन फारसी संस्कृत के निकट है। अब जैसे एक उदाहरण है, वो उदाहरण इस प्रकार है, ये जी, ठीक है, ये जो येजी शब्द है ये प्राचीन फारसी में यदि है, <coughs> संस्कृत में भी यदि है, तो इसलिए ये जो प्राचीन फारसी का जो यदि है और येजी है, येजी अवेस्ता का है, तो येजी की अपेक्षा यदि के निकट है संस्कृत का यदि। तो इसलिए जो पीछे अभी जो बातें आई, जो प्राचीन फारसी संस्कृत के निकट है। अवेस्ता की जो व्यंजन जेड, ज, ये प्राचीन फारसी में द बन जाता है। अवेस्ता में जो ज, अब देखिए बड़ा सुंदर उदाहरण है, जस्त, जस्त। अब जस्त जो है ये आपको प्राचीन फारसी में दस्त है और वही आपको संस्कृत में हस्त यानी हाथ के अर्थ में है। इसी प्रकार अजम शब्द है, अजम, ज, जो ज जो है द बन रहा है, कन्वर्जन ऑफ ज इनटू द हो रहा है, तो अजम जो है वो अदम, अदम यानी मैं, और वही आपको संस्कृत में आकर के अहम बनता है। इसी प्रकार अवेस्ता में जो हलंत है वो प्राचीन फारसी में नहीं है। अबरत, ब भ होगा संस्कृत में, अबरत तो हलंत है। प्राचीन फारसी में अबरत तो में हलंत नहीं है और संस्कृत में वही अभरत यानी त हलंत के साथ विद्यमान है। तो ये मित्रों देखेंगे कि ये जो आ, हम मूलतः जो अवेस्ता और प्राचीन फारसी को देख रहे हैं, अभी हम वैदिक संस्कृत या संस्कृत के साथ कंपैरिजन नहीं कर रहे हैं। संस्कृत के शब्द तो इसलिए दिया जा रहा है ताकि आप अपने से उनको आप समझ सकें और आपके लिए एक उदाहरण बनकर ये आपके सामने विद्यमान रहे। मित्रों, इसके बाद चूंकि हम लोग अभी पढ़ रहे थे प्राचीन ईरानी, अब हम मध्यकालीन ईरानी को पढ़ते हैं। यानी प्राचीन ईरानी के दो भाग हमने किए थे, पूर्वी और पश्चिमी। उसके विश्लेषण के उपरांत अब आपके सामने मध्यकालीन ईरानी उपस्थित है जो मूल फारसी है। इससे पूर्व को हमने पश्चिमी जो ईरानी थी उसको हमने क्या कहा था, हमने उसको प्राचीन फारसी कहा था। और याद हो जब हमने अवेस्ता का परिचय दिया था पूर्वी ईरानी का, तो उसमें जेंदावेस्ता की व्याख्या करते हुए हमने कहा था कि पहलवी में इसके ऊपर टीका की गई थी, अर्थात अवेस्ता के बाद जो है ये पहलवी भाषा है और वही पहलवी और फारसी जो है एक साथ हम पाते हैं, जो लगभग आप पाएंगे कि सेवेंथ सेंचुरी एडी तक के करीब में इनको आता है, ये भाषा विद्यमान रहती है। यह जो फारसी है यह पहलवी है, यह प्राचीन ईरानी से डेवलप्ड हुई है, ठीक है ना। सेसेनियन राजवंश एक डायनेस्टी वहां रही है जो 226 से लेकर के 652 एडी तक उनकी यह राजभाषा थी। ये इनका कोर्ट लैंग्वेज था। पॉलिटिकल पॉलिटिकली इसको शेल्टर्ड लैंग्वेज थी ये वहाँ की, फारसी या पहलवी। इसका साहित्य जो है तीसरी शताब्दी में हमें प्रथम साहित्य प्राप्त होता है, या यूँ कहें तीसरी शताब्दी से इनके साहित्य प्राप्त होने उपलब्ध होते हैं। क्योंकि तीसरी शताब्दी में अगर साहित्य में उपलब्ध है तो इसका मतलब लोगों में साहित्यिक प्रवृत्ति उससे पूर्व रही होगी। इसके बाद अभिलेख तथा अवेस्ता के कुछ भागों की टीका में ये जो है इनका संकेत हमें प्राप्त होता है। ये मध्यकालीन ईरानी या फारसी या पहलवी भाषा का रूप स्वरूप प्राप्त होता है। इसकी जो लिपि है स्क्रिप्ट, जैसे हमने पीछे अभी देखा कीलाक्षर, जो जब हमने डेरियस फ़र्स्ट के इंस्क्रिप्शन की चर्चा की थी तो वहाँ पर कीलाक्षर लिपि थी, लेकिन इसकी लिपि जो है ये सेमेटिक है। थर्टीन संकेतों से, थर्टीन सिंबल्स से 27 ध्वनियों में यह भाषा देखी जाती है, यानी तेरह संकेत हैं और सत्ताईस ध्वनियाँ इनकी प्राप्त होती है। इनकी लिपि कठिन भी है और कठिन होने के साथ साथ इनकी लिपि अवैज्ञानिक भी है। लेकिन एक बड़े <coughs> जो सुंदर एक सूचना है, वो सूचना यह है कि अवेस्ता प्राचीन आर्य भाषा वैदिक के समान, यानी जिस प्रकार अवेस्ता हमारी प्राचीन आर्य भाषा के अत्यंत नज़दीक है, प्राचीन आर्य भाषा वैदिक संस्कृत के अत्यंत नज़दीक मानी जाती है, उसी प्रकार यह जो भाषा है फारसी, पहलवी या मध्यकालीन ईरानी, ये प्राकृत एवं अपभ्रंश के सर्वाधिक निकट है। तो ये मित्रों मध्यकालीन ईरानी की चर्चा हुई। इसके बाद हम लोग देखते हैं जो आधुनिक ईरानी है, जो करंट, जो अवेलेबल हमारी फारसी भाषा है, हम उसको जानते हैं, उनके विषय में जानते हैं। ये जो आधुनिक ईरानी है वो मध्यकालीन ईरानी से डेवलप्ड है। हम रिपीट कर लें, हम रिकॉल करें, जो मध्यकालीन ईरानी है फारसी पहलवी, वो प्राचीन ईरानी से निकली और मध्यकालीन ईरानी से आधुनिक ईरानी निकली। तो स्पष्ट है, इसमें कोई आ, हमें जैसे हम कहते हैं कि वैदिक संस्कृत से हमारी आधुनिक संस्कृत निकली, लौकिक संस्कृत निकली, तो इस सब में कोई बहुत अधिक ये सोच का विषय नहीं है, क्योंकि भाषा की यात्रा होती है और भाषा अपनी यात्रा क्रम में भी अपने स्वरूप को बदलती है, इससे डिनाई नहीं किया जा सकता। तो रही बात मध्यकालीन ईरानी, अब आती है बात प्राचीनतम साहित्य। इनका प्राचीनतम साहित्य क्या है? ऑफ कोर्स बहुत ही पॉपुलर ग्रंथ है, हम लोग सभी जानते हैं, थोड़ी भी रुचि रखने वाले, वो है शाहनामा। ठीक है ना, शाहनामा ग्रंथ बहुत ही पॉपुलर है और यह फिरदौसी की रचना है। ठीक है ना, फिरदौसी भी बहुत ही बड़े, और ये शाहनामा, इस शाहनामा को राष्ट्रीय महाकाव्य के रूप में जाना जाता है।
फिरदौसी जो फिरदौसी है, इस फिरदौसी की भाषा में अर्थात शाहनामा की भाषा में अरबी भाषा के शब्द कम प्राप्त होते हैं। इसका यह मतलब है, दो बातें हो सकती है कि या तो फिरदौसी ने अपनी भाषा में अरबी भाषा के रूप स्वरूप को प्रविष्ट होने नहीं दिया, या दूसरे शब्दों में कि इस फिरदौसी के समय में शाहनामा के लिखे जाते समय अरबी भाषा का प्रभाव उतना नहीं पड़ा होगा जितना आज प्राप्त होता है। क्यों? क्योंकि ये शाहनामा के बाद के जो साहित्य है उस साहित्य के ऊपर अरबी भाषा का प्रभाव देखा जाता है। केवल उस साहित्य के ऊपर ही अरबी भाषा का प्रभाव नहीं देखा जाता, बल्कि वाक्य रचना तक, यानी जो, जो कंस्ट्रक्शन ऑफ जो सेंटेंसेज है, अप टू दैट हम क्या देखते हैं, अरबी भाषा का प्रभाव है। और मित्रों, ये प्रभाव क्यों होगा? अभी हमने एक संकेत दिया था कि प्राचीन ईरानी के ऊपर में दो दो साहित्य प्राप्त नहीं होते, दो दो आक्रमण हुए, और उन्हीं दोनों आक्रमणों के कारण में से जो दूसरा आक्रमण था, वो दूसरा आक्रमण अरब देशों का, अरबी अरेबियन का आक्रमण था सेवेंथ सेंचुरी में। और ऑब्वियसली आफ्टर इन्वेजन, जब आक्रमण होता है तो उनके लोग वहां रह जाते हैं, उनका प्रभाव वहां रहेगा और उस प्रभाव का प्रभाव पड़ेगा भाषा के ऊपर भी। तो इसलिए उनकी वाक्य रचना पर हम अरबी का प्रभाव देखते हैं। यद्यपि फिरदौसी के बाद की फारसी रचना, जो फिरदौसी के बाद की जो फारसी जो है, उसके बाद की जो रचना है, उस रचना आदि में एक समानता देखी जाती है, लेकिन नए शब्दों की संख्या पर्याप्त है, पर्याप्त ध्वनियां आ गई। तो मित्रों, हम अपनी इस चर्चा को आगे भी कंटिन्यू रखेंगे, आगे भी जारी रखेंगे, और आप लोग इसे ध्यान से सुने, गहन चिंतन करें, आनंद आएगा। और इस क्रम में यदि कोई प्रतिक्रिया हो या जिह्वा के उलट पलट के कारण कोई गलत सूचना गई हो तो आप जरूर हमें इस पर संकेत दें, हमें जरूर टिप्पणी करें, जरूर कमेंट करें, ताकि उनका, उनको सुधारा जा सके। और आपकी अगर प्रशंसा तारीफ मिलती है तो हम अपने इस व्याख्यान को और सुंदर तरीके से आपके सामने प्रस्तुत कर पाएंगे। आप लोगों ने ध्यान से सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।